नमस्कार दोस्तों मेरे पाम रिडिंग चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है अगर आप लोगों ना भी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो किर्पय करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले बेल आकन को प्रस कर दे ताकि रिडिस्ट मोडिफिकेशन आपक करते हैं इनका कोश्चन इस प्रकार है वरतमान समय में कि सरकारी नौकरी की तयारी कर रही है आगे के जीवन के बारे में जानना चाहती है हतली पर जीवन रिखा में थोड़ी रुकावटे भी दिख रही है इस विशह पर में इनको जानना है और आगे का जीवन कैसा या करते हैं तो हताशा और निराशा ये एक समान बात होती है तो आज की वीडियो से मैं इस चीज की पुस्टी करूँ का कि आपके हाथ पर ऐसे कौन से योग होते हैं जो आपको डेफिनेटली सरकाई नौकरी प्राप्त कराते हैं और आपके हाथ पर ऐसे कौन से योग होते ह इसके रहने के बाद ये बिलकुल भी नहीं बताते कि आपको सरकाई नौकरे मिलेगी है। तो आईए देखते हैं और समझते हैं। तो सबसे पहले चीज मैं ये बताना चाहूँगा आपको, कि पहले तो इनकी जीवन रेखा की बनावट को समझे है। जीवन रेखा क्या है? ये एक जीवन रेखा यहाँ पर आई। इसके बाद आपको मिटी भी नज़रा आ रही होगी। क्या ये नेगटिव है? क्या इसको तूटावा मानेंगे? क्या ये अलपायू है? एसे बहुत से लोग के हाथ पर होगी, तो क्या सभी अलपायू है? सभी का जीवन यापन करने में उनको बहुत दिक्कत होगा, सभी क्या यूँ बहुत लंबी नहीं होगी, क्या ये सच है? तो सचाईज आनने से पहले, सचाईज समझने से पहले, ये आप समझे एक चीज़ को, कि आपके अगर जीवन रेखा यहाँ पर आके रुख जा, इसके बाद ना आपको रेखा दिखे ना इसके पीछे आपको रेखा दिखे, तो फिर समझना ये बहुत ब़ली नेगटिव चीज़ है, अगर ये ऐसा ना हो, इस प्रकार की एक मंगल रेखा नजर आ जाए, इस प्रकार की लाइफ लाइन नजर आ जाए, ये लाइफ लाइन का ही ब्रांच है, तो ये जीवन रेखा नेगटिव नहीं, पॉस्टिव माना जाएगा, पॉस्टिव माना जाएगा, तो केस में negativity नहीं होती है ये समझ लिए आपने तो ये बहुत महत्पून चीज मैंने आपको बताया कि ये बिलकुल भी बिलकुल भी negative परिवर्तन नहीं माना जाएगा और ये positive होगा अगर आपके किसी हतली परवस्तित है तो आप उने जीवन को बहुत सार्थक्ता के साथ बिता करने वाले हैं अगर ऐसे कुछे चिन्न आपके हाथ पर वस्तित हो तो चलो जी ये तो होगी पहली बात तो यहाँ पर से आपको डरने और परशान होने क्या हो शक्ता नहीं है ये आयू लगबग आपके 34-35 वर्सकी है इस समय आपको तरक्की महसूस होगी और आपका जीव सम्मान परतिष्ठा दिलाने है तो इनके हाथ पर एक सूरी रेका बड़ी अच्छी दिखरी है मुझे तो इस केस में जातक को यश्मान सम्मान जरूर प्राप्त होता है लेकिन जब सूरी रेका हेड़ते रेका तक भी ना पहुँच पाए तो समझेगा कि आपको तरक्की 30 30 वर्स के आईयो के बाद ही मिलती है,処brat 35 अर 30 वर्स के अंतरालम मिलें, लेकिन एक है तो कलर क्लेवल की नौकरी मिलेगी, बहुत बड़ी अधिकारी के सुख 안에, अधिकारी की सम्मान नहीं मिलेगा लेकिन है कलर क्लेवल की नौकरी आपको प्राप्त होगी, और आप प्र उच्छ दिकारी बनाती है, उच्छ दिकारी सुख जीवन पर प्रदान कराती है, पहला बात तो ये हो गया, दूसरा अगर सूरी रेका हिर्दे रेका तक पहुंचे तो 28 वर्स के आयो तक सफलता मिलने के चांसे बनता है, 26-30 वर्स के बीच, अगर आपकी सूरी रेका इसके चली जाए, जैसे ही साथ पर आपको नजरा रहा होगा, तो ये सफलता थोड़ा लेट दिखाती है, 30 वर्स के बाद, जो कि इनके जीवन पर हो भी रहा है, तो लेकिन हाँ, ये एक होब जरूर है, ये एक पॉजिटिव होब जरूर है, कि आपको जीवन के अंतिम समय में कह रहा हूँ, कहने का तात पर ये है, अंतिम समय नहीं, जब आप हार जाएगे, 30 वर्स के बाद, तो फर आपको जरूर सफलता मिलेगी, ये आप समझ गए, चलिए, मैं आपको आगे और विचार कराता हूँ, और क्या क्या चीज़े आपके हाथ पर हैं, अगर मैं आपको बत आपको वो जरूर हासिल होगा, और सरकाई नौकरी की प्राप्ती जरूर होगी, तो आपको खुछ थोड़े बहुत सार्था को पाएं करने हैं, वो करने के बाद और क्लैरिटी हो जाएगी, और अस्पस्पता आजाएगी, कि आपको नौकरी मिलनी ही है, तैह है, अब ब्र 32-33 के बाद की आए बढ़े, और खर्चा तो वहीं कॉंस्टेंट ही रहेगा, खर्चा अगर बढ़े भी तो कोई तकलीफ नहीं, क्योंकि जब आए ही बढ़ जागा, तो पैसे सेब भी हो जाएगे, तब जाके आपकी बुद्धरेका सार्थक्ता के साथ दिखने हैं लगी तो यह हो गई माइंड लेखा, यह जीवन रेखा, हाइली डिपेंडन्ट है, कुस्ट ट्राइंगल्स हैं, जो कही न कही बचपन से डिगरी पूरे करने का योग को बता रही थी, इस केस में होता है, बाकि यहाँ एक राहू रेखा, लगबग यह 20-21 के आसपास है, 23 में ए रही है, और यह असपश्चता के साथ जीवन रेखा ही है, काफी लोगों का हाथ मैंने देखा है, काफी लोगों का, उसके बाद आगे हम देखे हैं, तो यहाँ पर एक जबरदस्त, जबरदस्त जीवन रेखा भी आके चली है, क्या बात है, क्या बात है, यह भी एक मंगल के माध्यम से देख पा रहा हूं यहां भी एक मंगल ड्रे का बड़ी अच्छी है लंग्जुर्स लाइफ के समान इस्तरिय योग है बाकि ठीक अलके फलके के साथ बीटता जरूर है नो डाउट ये भी मैं इनके अतली के माध्यम से देख पा रहा हूं शुकर मंगल बड़ी अच्छी स्थती में है तो अब मैं आगे विचार करूंगा अतली पर और क्या चीज़े है तो एक गजब थंब एस्ट्रांग इक्षा शक्ती है ये थोड़ वर्ड भी है कभी कवार उड्रेस भी आता है वो समाने बात है टिंड कर ये अच्छी दारमी का सेटन फिंगर लंबे तो महरती सुरी फिंगर निम्मत को बता रहा है बुद्ध फिंगर थोड़ा छोटा है तो जहाँ पर कम्यूकेशन स्किल वाईज या फर कहलो कि रिसिज करता है कि ये तीस वरस तक गरबर है पैंतिस तक है चालिस तक है तो समय के बारे में बता रहा हूं कि ये थोड़ा जादा दूर तक है मतलब आपके जीवन में इसके लिए उपाय करना है उसके बाद माइंड रेका अच्छी है दिमाग की तेईज है हिरदे रेका भी काफी भी दिखरी है मुझे ऐसे व्यक्ति भावग पडविरती के भी होते हैं भावगता भी आ जाती है जीवन पर तो ज़्यादा भावगता भी ऊचित नहीं है अग्य ये एक जबरदस बागे रेका आगे भी बागे रेका शानदार है यहाँ भी एक बागे रेका कही ब्रांच कुछ ब्रांचेस भी है तो गुणी है अपने गुण के दम पर आगे बढ़ते हैं और एक सूरी रेखा एक प्रोफेशन एक मान सम्मान को जीवन पर इंडिकेट तो करी देता है मंगल तो ठीक ठाक है ना तो बहुत ही अच्छा है ना बहुत खराब है जब मध्यमस तरी रहे तो जातक बहुत ज़दा मोटे नहीं होते है थो इसके पहले बाग्यरेका में डाउट था बाग्यरेका कोई खास सार्थक नहीं थी बुद्धर एका भी कोई खास सार्थक नहीं है तो पैसे भी जमा करने में दिक्कत होगा लेकिन 36 से आपके जीवन में बागुदे सुरू होगा एक पॉजिटिव परिवर्तन 42 में देखेगा उसका कोई खास नेगटिव इंपेक नहीं है चंदनवा पर ये लाइंस यात्र इसको से नहीं मिल आगा लेका आप संपर्द कर सकते हैं थन्यवाद